Namaskar doston, मेरा नाम है सुमित और स्वागत है आपका its sumit kumar की एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो की लोकेशन आपको अलग दिख रही होगी क्योंकि ये वाली वीडियो मैं घर पर ही शूट कर रहा हूँ, बाहर कहीं जा नहीं सकते because of the lockdown and car की आवश्यकता भी नहीं है इस वाली वीडियो में। जो भी ज़रूरत पड़ेगी तो मैं आपको पिक्चर्स वगैरह इसमें सामने लगा दूंगा। सो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि steel wheel rims and alloy wheels rims में क्या फ़र्क होता है एंड आपकी गाड़ी के लिए कौन से आपके नीड के अनुसार सूटेबल हैं। अगर आप नई गाड़ी लेना चाहते हैं या पुरानी गाड़ी लेना चाहते हैं या फिर आपकी जो भी गाड़ी है उनमें अक्सर लोगों को शौक़ रहता है कि भाई alloy wheels डलवा लें, alloy wheels डलवा लें, काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं देखने में। एक्चुअल में कितने काम के हैं alloy wheels वो आपको इस वीडियो में पता चलने वाला है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं alloy wheel rim and steel wheel rim के बीच में कुछ डिफरेंस के बारे में। दोनों में सबसे पहला डिफरेंस आता है भाई मैन्युफैक्चरिंग का। जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, एक बना हुआ है प्योर स्टील से और एक बना हुआ है अलॉय से। अलॉयस क्या होता है, अलग अलग मेटल्स का एक मिक्सचर होता है, उससे बनता है। सो उसमें थोड़ी सी जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है वो ज़्यादा लगती है। इस कारण आपका जो alloy व्हील है वो तो बनाने में प्रोसेस भी ज़्यादा लेता है, ऊपर से महंगा भी होता है और उसकी जो मेटल्स हैं वो भी काफ़ी सारी उसमें इंक्लूडेड रहती है। और अगर मैं स्टील व्हील की बात करूँ तो उसमें केवल स्टील का यूज़ होता है एंड समटाइम कभी कभी एक लोहे वाले भी रिम आते हैं, वो उन दोनों का मिक्सचर करके जैसे तैसे एक स्टील रिम आपका बन जाता है। सो ये कुछ मैन्युफैक्चरिंग इसमें डिफरेंस था steel wheel and alloy wheels में। सो मैन्युफैक्चरिंग में डिफरेंस होने के कारण जो alloy wheels होते हैं ये आपके हल्के रहते हैं वेट में और आपके जो steel wheels रहते हैं वो भारी रहते हैं वेट में। तो सबसे पहला डिफरेंस तो ये हो गया। दूसरा डिफरेंस ये हो गया कि जो माइलेज है, ऐसा माना जाता है कि alloy wheels में जो गाड़ी है माइलेज ज़्यादा निकालती है, लेकिन उसमें बहुत सारी टर्म्स एंड कंडीशन है कि आपकी गाड़ी के आधार से, आपकी गाड़ी के अनुसार आप सूटेबल alloy wheels डलवा रहे हैं या नहीं। पता चले भाई आपकी गाड़ी में 14 इंच के alloy wheels डलने हैं और आप 17-18 इंच के डलवा रहे हो, मोटे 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 टायर डलवा रहे हो, तो थोड़ी गाड़ी माइलेज देगी। लेकिन आपको कंपनी जो रिकमेंड करती है same steel wheel and same size के alloy wheels में अगर आप alloy wheels को चूज़ करते हो तो आपकी गाड़ी पॉइंट में ही कुछ थोड़ी बहुत ज़्यादा माइलेज आपके steel wheels की तुलना में देगी। परफॉर्मेंस की बात करूँ तो भाई दोनों ही अपने अपने रिजिडिटी के लिए और अपने अपने उसके लिए जाने जाते हैं, दोनों का अपना अपना यूज़ है। परफॉर्मेंस किसी भी व्हील की बेकार नहीं है। जो आपका alloy व्हील है ये आपको हाईवे और डेली इधर उधर आप जब जाएंगे डेली कम्यूट के लिए अच्छे हैं, लेकिन स्टील रिम्स अगर आपके पास हैं और आपकी गाड़ी कहीं सडनली ऑफ रोड में चली जाती है तो वहाँ पे वो आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं, क्योंकि स्टील व्हील आपके alloy wheel से मजबूत ज़्यादा होते हैं हमेशा और थोड़े रफ एंड टफ रिजिड से होते हैं। सो ये इनमें काफ़ी ज़्यादा एक फ़र्क है। सो अगला बेनिफिट है tyre life increased. So tyre life आपकी alloy wheels में इंक्रीज़ हो जाती है आपके स्टील व्हील के मुकाबले। ऐसा क्यों? क्योंकि भाई alloy wheels सॉफ्ट होते हैं थोड़े से स्टील के मुकाबले एंड आपको बेटर माइलेज प्रोवाइड करते हैं। थोड़ा सा जब ज़्यादा टायर दबेगा नहीं, ज़्यादा वजन लेके चलेगा नहीं, तो ऑब्वियसली बात है भाई ज़्यादा लाइफ देगा। सो टायर लाइफ आपको alloy wheels में ज़्यादा देखने को मिल जाती है। एंड सबसे ज़्यादा वो चीज़ जिसके लिए आप alloy wheels लेना चाहेंगे तो वो है भाई alloy wheels में आपको जो लुक देखने को मिलती है वो आपको स्टील रिम्स में देखने को नहीं मिलती। alloy wheels एक अलग ही लुक देते हैं, बेहतरीन, मतलब मस्त ऐसा लगता है एकदम गाड़ी ना डिस्को पूरा बना दिया हो। सो ये चीज़ एक रहती है। alloy wheels के फ़ायदे की हमने बात कर ली है। अब कुछ नुकसान की अगर मतलब नुकसान क्या डाउन साइड की अगर मैं बात करूं alloy wheels में, तो एक तो आपको प्राइस नॉर्मल स्टील व्हील के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाती है। मार्केट में सस्ते सस्ते भी अवेलेबल है, लेकिन भाई एक गड्ढे में आप गाड़ी को कुदाओगे टूट के बैठ जाएंगे। तो अच्छी क्वालिटी का अगर कंपनी का same steel wheel and alloy wheels अगर आप लेते हैं तो आपको alloy wheel की जो प्राइसिंग है वो उससे ज़्यादा ही ऑलमोस्ट डबल के लगभग या 2-3-4 हज़ार रुपये ज़्यादा ही देखने को मिलेगी। और अगली चीज़ जो स्ट्रेंथ है alloy wheels में, आप कितना ही महंगा ले लो, कितना ही ओरिजिनल क्वालिटी का ले लो, steel wheels के मुकाबले कम ही रहती है। तो इसी कारण alloy wheels को आप ज़्यादा ऑफ रोड में नहीं चला सकते, लेकिन आप स्टील रिम्स को ऑफ रोड में चला सकते हैं। तो ये कुछ डाउन साइड थे। So day to day life में alloy wheels कितने काम के हैं ये आप खुद अब अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये सारी चीज़ें जानने के बाद फ़िलहाल मेरे पास है टाटा टियागो एंड इसमें जो मतलब alloy wheels का मेन बेनिफिट है अपीलिंग व्यू का, वो मुझे मिल रहा है because of the wheel cover जो आपने देखे होंगे। अगर आप उन व्हील कवर के बारे में डिटेल रिव्यू जानना चाहते हैं जो टाटा टियागो XZ model में आते हैं, जो बिल्कुल एकदम एग्जैक्ट आपको alloy wheels वाली फील देंगे, लगेगा ही नहीं कि आपकी गाड़ी में स्टील रिम है, तो उनके रिव्यू को अगर आप देखना चाहते हैं तो आप आई बटन में लिंक आ रहा होगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। बाकी उसमें है एक्चुअल में स्टील व्हील, तो उस कारण मुझे ऑफ रोड वगैरह करने में ज़्यादा दिमाग में टेंशन नहीं लेना पड़ता कि भाई मेरा अलॉय टूट जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। So this is the best option जो टाटा ने टियागो XZ variant में प्रोवाइड किया है। बाकी आपकी पसंद क्या है, आप अपनी गाड़ी में अलॉय डलवाना चाहेंगे, स्टील डलवाना चाहेंगे, आप बताइए। वीडियो अगर पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पे अगर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, thanks for watching.